हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Sachin Education Hub पर। तो दोस्तों लास्ट वीडियो में हमने बात की थी सेक्शन 190 से लेकर 193 तक। तो जितने भी हमारे पास सेक्शन थे उसके अंदर या जितनी भी डिटेल थी वो हमने लास्ट वीडियो में कवर की थी। आज हम एक बड़ा सा सेक्शन जो TDS के अंदर है दैट इज़ 194 सेक्शन, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो 194 सेक्शन के बेस पर ही आज की वीडियो होगी। दोस्तों क्या है ये सेक्शन, क्यों TDS में ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़ते हैं तो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों उससे पहले आपको पता है कि अगर आपको कोई नोट्स चाहिए किसी भी commerce सब्जेक्ट से रिलेटेड तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो दोस्तों सबसे पहले अब आपके सामने है सेक्शन 194 ए। अब ए क्या कहता है कि interest other than interest on security. तो अगर मैं आपकी लास्ट वीडियो की बात करूं तो इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटी हमारा लास्ट सेक्शन था। अब हम बात करते हैं 194 ए में interest other than interest on security, इसको छोड़कर कौन सा इंटरेस्ट है तो उस पर क्या होगा, डिडक्टर कौन होगा, कोई भी पर्सन अदर देन इंडिविजुअल और एचयूएफ, मतलब इंडिविजुअल और एचयूएफ को छोड़कर कोई भी पर्सन डिडक्टर माना जाएगा। और इंडिविजुअल और एचयूएफ भी कई बार डिडक्टर माने जाएंगे अगर लास्ट ईयर में उसके बिजनेस की ऑडिटिंग हुई है तो। अब पेई क्या है, पेई कौन होता है यहाँ पे, जो इस केस में पेई होगा वो रेजिडेंट ऑफ डोमेस्टिक कंपनी, और रेट कितना होगा 10%। और एग्जेम्पशन आपको कब तक मिलने वाली है, कितने तक मिलने वाली है, जितना आपका एग्रीगेट इंटरेस्ट, अगर आपका एग्रीगेट इंटरेस्ट पेड या क्रेडिटेड 5000 तक है तो आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगी इन सिंपल वाले केस में। लेकिन अगर आपका aggregate interest paid by bank, यानी बैंक ने पे किया है एग्रीगेट इंटरेस्ट, तो वहाँ पे आपको इक्वल टू 40,000 के इंटरेस्ट के ऊपर क्या मिल जाएगी, एग्जेम्पशन मिल जाएगी। यानी अगर आपसे आपकी लिमिट इससे ऊपर चली गई तो आपको इंटरेस्ट के ऊपर एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी, यहाँ तक ही मिलेगी। अब एग्जेम्पशन लिमिट 50,000 हो सकती है अगर कोई केस रेजिडेंशियल सीनियर सिटीज़न का हो तो, अदरवाइज़ उसके अलावा नहीं। अब सेक्शन 54 विनिंग फ्रॉम लॉटरी की बात करते हैं तो इसमें बहुत छोटा सा आपको पहले भी पढ़ाया गया है ये चीज़ कि रेट आपका 30% रहेगा TDS का और एग्जेम्पशन आपको 10,000 तक ही मिलेगी। और लॉटरी इन काइंड हुई तो सबसे पहले आपको टैक्स पे करना पड़ेगा, उसके बाद आपको लॉटरी की अमाउंट मिलेगी। तो ये भी हो गया। अब section C that is section 194 C की बात करते हैं तो पेमेंट टू रेजिडेंट, कंट्रैक्टर और सब कॉन्ट्रैक्टर, तो उस केस में डिडक्टर कौन होगा, इंडिविजुअल और एचयूएफ। वही केस जो मैंने अभी ऊपर कहा कि अगर आपकी ऑडिट डन हुई हुई लास्ट ईयर की तो, अदरवाइज इंडिविजुअल और एचयूएफ नहीं होंगे। इसके अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट हो गया, स्टेट गवर्नमेंट हो गया, स्टैचुरी कॉर्पोरेशन भी आपके डिडक्टर बन सकते हैं, या कोई कंपनी या फिर कोऑपरेटिव सोसाइटी जो डील इन हाउसिंग यानी डील कर रहे हैं हाउसिंग के अंदर, वो भी आपके डिडक्टर माने जा सकते हैं इस केस में।
रेट क्या होगा? अगर इंडिविजुअल की बात कर रहे हो तो एट द रेट वन परसेंट, और अगर आप अदर्स केस की बात कर रहे हो तो एट द रेट टू परसेंट, यानी इंडिविजुअल के लिए वन परसेंट है, अदर के लिए टू परसेंट है। नेचर ऑफ पेमेंट यानी पेमेंट किसके रिलेटेड हो सकती है, दैट इज वर्कर कॉन्ट्रैक्ट, जिसमें सप्लाई ऑफ लेबर की बात की गई हो, कोई एडवर्टीजमेंट हो गया, कोई कैटरिंग सर्विसेज हो गई या कोई ट्रांसपोर्टेशन, इसके अलावा भी और कोई हो सकती है। तो ये कौन कौन सी जो भी पेमेंट होगी उसके ऊपर आपको TDS one percent at the rate of individual में और अदर्स में टू परसेंट आपको काट कर दे दिया जाएगा। अब नो TDS की बात करते हैं तो कब TDS नहीं काटा जाएगा? सिंगल पेमेंट टू पर्सन, अगर आपने सिंगल पेमेंट की है पर्सन को जो कि थर्टी थाउजेंड तक है, मतलब थर्टी थाउजेंड से कम है तो भी आपको कोई TDS नहीं काटना, लेकिन थर्टी थाउजेंड तक है तो भी नहीं काटना, थर्टी थाउजेंड से ज़्यादा है तो आपको काटना ही है। अब एग्रीगेट पेमेंट अगर आपके पर्सन की इक्वल टू वन लाख हो गई, यानी वन लाख तक है तो आपको TDS नहीं काटना, उससे ज़्यादा हो गई तो आपको काटना पड़ेगा। अब contract of personal nature for individual और एचयूएफ, यानी अगर आपने पर्सनल नेचर के साथ इंडिविजुअल और एचयूएफ के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट किया है तो वहाँ पे भी कोई TDS नहीं लगेगा। तो ये भी केस आ गया आपको समझ, ये ए बी और सी आपको करवा दिया। अब आगे डी करते हैं। अब डी की बात करते हैं कि section 194 डी क्या है, इंश्योरेंस कमीशन। तो डिडक्टर कौन होगा? कोई भी पर्सन जिसने कमीशन पे किया है। रिसिपिएंट कौन होगा? कोई भी रेजिडेंट पर्सन हो सकता है। और रेट कितना है? फाइव परसेंट। यहाँ पे एग्जाम्पशन लिमिट को आपको ध्यान में रखना है कि इंश्योरेंस कमीशन दैट इज फिफ्टीन थाउजेंड तक आपको एग्रीगेट बेसिस के ऊपर ध्यान में रखना है, यानी अगर आपका इंश्योरेंस कमीशन फिफ्टीन थाउजेंड तक है तो आपको एग्जाम्पशन मिल सकती है, लेकिन अगर अगर आपका फिफ्टीन थाउजेंड से ऊपर है, दैट इज़ मोर देन है, तो उस केस में आपको कोई इंश्योरेंस कमीशन के ऊपर एग्जाम्पशन नहीं मिलेगी। हो गए यहाँ तक। अब section 194 डी ए क्या कहता है, that is payment of maturity amount of LIC policy. तो उस केस में अब आपने डिडक्टर तो पहचान ही लिया होगा कि इंश्योरेंस कंपनी होगी, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी ही क्या करती है, मैच्योरिटी अमाउंट आपको देती है। तो जो देता है पेमेंट वो काट कर ही देता है, दैट इज डिडक्टर। पे कौन होगा, हम हो सकते हैं, कोई भी रेजिडेंट पर्सन और हो सकता है। रेट को आपको ध्यान में रखना है कि पहले one percent of payment include bonus, यानी पहले वन परसेंट होता था पेमेंट के ऊपर और उसमें बोनस भी होता था अगर वो एग्जेम्प्ट ना हो तो, लेकिन अब इसका रेट फाइव परसेंट हो गया है वन नाइन टू थाउजेंड नाइनटीन से, यानी एक नौ दो हज़ार उन्नीस से इसका रेट फाइव परसेंट कर दिया गया है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, स्टार लगा लो। और एग्जाम्पशन आपको वन लाख तक मिलेगी और वो भी एग्रीगेट बेसिस देखते हुए, अदरवाइज उसके बेस यानी उससे ज़्यादा की अमाउंट के ऊपर आपको L I C maturity amount के ऊपर कोई भी एग्जाम्पशन नहीं मिलेगी। अब सेक्शन नाइन्टी वन नाइन्टी फोर ई में क्या है, दैट इज़ एन आर यानी नॉन रेजिडेंट स्पोर्ट्समैन या फिर स्पोर्ट्स एसोसिएशन के बेस पे आपने देखना है पेई कौन होगा, जो ये आप बात कर रहे हो ऊपर, कोई भी स्पोर्ट्स पर्सन, कोई भी एथलीट, कोई भी एसोसिएशन। पेमेंट क्या हो सकती है जो आप अंडर सेक्शन 115 डबल बी के अंदर बात करोगे, जब आप ये सेक्शन पढ़ोगे तब आपको क्लियर होगा। और रेट क्या होता है यहाँ पे 20.8%, लेकिन अगर आपने एन आर को पे किया है तो 20% प्लस 4% आपका हेल्थ एंड एजुकेशन सेस का टैक्स भी लगेगा।
ये चीज़ आपको पढ़ रहे हो साथ साथ में तो क्लियर हो जाएगी, अदरवाइज़ थोड़ा सा मुश्किल लगेगा। अब बात करते हैं 194 डबल ई की। तो डबल ई क्या है? That is payment of deposit under national saving scheme. अच्छा, नेशनल सेविंग स्कीम के अंदर अगर आपने पेमेंट की है डिपॉजिट के ऊपर तो रेट आपको टेन परसेंट लगेगा। एग्जेम्पशन आपको देखनी है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड तक, वो भी एग्रीगेट। ये अमाउंट बहुत ज़रूरी है, ये चीज़ जो मैं कह रहा हूँ एग्रीगेट, ये बहुत ज़रूरी है। कई बार ये वर्ड आप देखना भूल जाते हो कि aggregate payment equal to twenty five hundred, तो तब आपका क्या माना जाएगा, एग्जेम्पशन मिल जाएगी आपको। डिडक्टर कौन होगा यहाँ पे? पोस्ट ऑफिस, क्योंकि नेशनल सेविंग स्कीम किसके पास होती है? पोस्ट ऑफिस के पास। तो पोस्ट ऑफिस ही आपको उसके ऊपर क्या करता है, अमाउंट देता है। तो जो देता है वही आपका डिडक्टर बन जाता है। और जिसने लेनी है दैट इज़ पे, वो कौन होगा? हम हो सकते हैं, कोई भी पर्सन हो सकता है। और पेमेंट कौन सी होगी यहाँ पे? प्रिंसिपल अमाउंट तो होगी ही, साथ में इंटरेस्ट भी होगा। लेकिन अगर आपने पेमेंट किसी लीगल हायर, यानी जिस पर्सन की थी वो उसकी डेथ हो गई या उसके अलावा कोई लीगल हायर है उसको दी है, तो वहाँ पे आपका कोई TDS नहीं लगेगा। अब सेक्शन 194 एफ की बात करते हैं तो यहाँ पे payment of repurchase of units, अगर आपने म्यूचुअल फंड के जो यूनिट्स हैं उनको दोबारा परचेज किया है, उसके ऊपर आपने पेमेंट दी है, तो म्यूचुअल फंड के ऊपर आपका रेट लगेगा ट्वेंटी परसेंट। और यहाँ पे म्यूचुअल फंड की बात है तो म्यूचुअल फंड ही डिडक्टर बनेगा। पेई कौन होगा? जिसने यूनिट होल्डर, यानी अगर मैंने खरीदे हैं तो मैं यूनिट होल्डर बन जाऊंगा, तो मैं कौन हूँ? पेई। और पेमेंट कौन सी होगी यहाँ पे? रीपरचेज वाली। बहुत छोटा सा टॉपिक था, क्लियर हो गया होगा, इतना मुश्किल नहीं है ये वाला। अब हम बात करते हैं आगे, that is section 194 जी की। तो commission on sale of lottery, अगर आपने बात की है commission on sale of lottery की, तो लॉटरी के बेस पे आपने जब कमीशन दिया है तो वहाँ पे डिडक्टर कौन होगा? एनी पर्सन पेइंग कमीशन। यानी हम अगर लॉटरी को खरीदने के लिए कोई कमीशन दे रहे हैं किसी को, तो हम ही क्या करेंगे, कोई भी पर्सन जो दे रहा है वो डिडक्टर बन जाएगा। और पर्सन किसको देगा लॉटरी? किसी पर्सन को ही देगा, तो पे भी कौन होगा? कोई भी पर्सन। रेट क्या होना चाहिए यहाँ पे? लॉटरी के केस में वैसे तो थर्टी परसेंट पीछे पड़ा था, लेकिन यहाँ पे कमीशन है तो यहाँ पे कमीशन के बेस पे फाइव परसेंट लगेगा। और एग्जाम्पशन आपको कितने तक मिल सकती है? दैट इज़ अगर आपकी लॉटरी की अमाउंट फिफ्टीन थाउजेंड तक है तो, उससे ज़्यादा है तो आपको कोई भी एग्जाम्पशन देने के चांस नहीं है। अब 194 एच में क्या है? दैट इज़ कमीशन और ब्रोकरेज। कमीशन क्या है यहाँ पे? अगर आपने कमीशन और ब्रोकरेज पे किया है तो डिडक्टर कोई भी पर्सन होगा, लेकिन अदर देन इंडिविजुअल और एच यू एफ। रेट क्या होगा? Five percent. एग्जाम्पशन आपको सेम वही, जब वहाँ पे कमीशन आए तो ज़्यादातर याद रखना फिफ्टीन थाउजेंड तक ही मिलती है, उससे ज़्यादा बहुत कम केसेस में देखा जाएगा। अब TDS कब नहीं काटोगे? अगर आपने कमीशन या ब्रोकरेज किसी इंश्योरेंस कमीशन को पे किया है, और या फिर अगर आपने कमीशन टू स्टॉक ब्रोकर यानी कोई स्टॉक ब्रोकर को पे किया है, तो उस केस में आपका कोई भी TDS नहीं कटेगा।
अब रेंट की बात करते हैं, कमीशन की बात कर ली है। अब 194 आई कहता है कि रेंट भी पढ़ लिया जाए, तो डिडक्टर भी वही होगा कोई भी पर्सन, और पे भी कौन होगा, कोई भी रेजिडेंट पर्सन। ये तो आपको क्लियर हो गया होगा, बहुत छोटे से पॉइंट है ये तो। अब पेमेंट की बात करते हैं, तो पेमेंट क्या होगी यहाँ पे, कोई भी लैंड एंड बिल्डिंग की हो सकती है, प्लांट एंड मशीनरी या फर्नीचर या फिक्सचर्स की या कोई भी इक्विपमेंट की। रेट प्लांट एंड मशीनरी के ऊपर सिर्फ 2%, बाकी सबके ऊपर 10%, और इसके ऊपर एक्सक्लूडिंग जीएसटी या फिर म्यूनसिपल टैक्स देखना पड़ेगा, यानी म्यूनसिपल टैक्स और जीएसटी नहीं लेने। बस ये ध्यान में रखना है कि प्लांट एंड मशीनरी के ऊपर 2% और बाकी सबके ऊपर 10% लगाना है आपने रेंट के ऊपर टैक्स। कब TDS नहीं लगेगा? जब आपने रेंट गवर्नमेंट को पे कर दिया, या फिर आपकी एग्रीगेट अमाउंट है जो रेंट की वो 2,40,000 तक है, यानी अगर इससे ज़्यादा चली गई एग्रीगेट अमाउंट तो आपको टैक्स देना पड़ेगा, अदरवाइज 2,40,000 तक आपको एग्जेम्पशन है कि आपने टैक्स नहीं देना। अब इसके ही कुछ सब पार्ट्स हैं कि 194 आई ए में क्या कहा गया है कि payment on transfer of immovable property other than rural agriculture land. तो अगर आपने ट्रांसफर की है इमूवेबल प्रॉपर्टी अदर देन यानी रूरल एग्रीकल्चर लैंड को छोड़ के, अब डिडक्टर कौन होगा, हम ही होंगे जिसने कंसिडरेशन दी है। रेट क्या लेंगे यहाँ पे, 1% वैसे ले लेंगे, लेकिन अगर पैन नहीं मिला हमें, यानी जिसने पेमेंट करनी है उसे पैन नंबर नहीं मिला, तो वहाँ पे आपका टैक्स रेट कितना हो जाएगा, डबल से भी डबल, यानी 20% से ज़्यादा, यानी 20% के करीब पहुँच जाएगा। और TDS क्या होगा, कंसिडरेशन अगर आपकी 50 लाख तक है तो ठीक है, अगर 50 लाख से ज़्यादा है तो आपको TDS काटना ही पड़ेगा। अब आई बी की बात करते हैं तो payment of rent by individual. तो यहाँ पे क्या होगा, रेंट अगर इंडिविजुअल और एचयूएफ ने पे किया है तो वहाँ पे ऑडिट अगर रिक्वायर्ड है तो डिडक्टर बन जाएगा वो, लेकिन अगर ऑडिटिंग लास्ट ईयर में उसके बिजनेस की नहीं हुई है तो वो डिडक्टर भी नहीं बनेगा और ये केस भी नहीं चलेगा। अब अगर की गई है तो क्या होगा, पेमेंट क्या होगी, वही रेंट ले जो आपने लैंड और बिल्डिंग के बेस के ऊपर पे किया है। रेट क्या होगा, 5%, और एग्जेम्पशन क्या होगी, rent per month, rent per month अगर आपका 50,000 के इक्वल है तो ठीक है, लेकिन 50,000 से ज़्यादा चला गया तो वहाँ पे आपको एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। पर मंथ की बात है ये, ध्यान में देखना इस चीज़ को। और टाइम फॉर TDS क्या होगा, that is at the time of credit, जब आपका लास्ट मंथ में जो रेंट है वो क्रेडिट हो चुका है, या फिर at the time of payment whichever is earlier. इन दोनों को देखना है कि which ever is earlier वो आपका क्या बन जाएगा, TDS का टाइम बन जाएगा। अब आईसी की बात करो तो पेमेंट अंडर स्पेसिफाइड एग्रीमेंट में क्या है, डिडक्टर कोई भी पर्सन है, पेमेंट वही होगी जो कंसिडरेशन में बात की गई है, और रेट 10% है। बहुत ईजी था, इसे आपने बस जस्ट पढ़ना है, ये चीज़ इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं थी। अब बढ़ते हैं हम आगे। अब हम बात कर रहे हैं fees for professional and technical services, that is 194 J। I खत्म हुआ, अब जे आया है। तो यहाँ पे अब ध्यान से समझना इस चीज़ को, फीस फॉर प्रोफेशनल, आपने पर फीस जो है प्रोफेशनल या टेक्निकल सर्विसेज के लिए दी है, तो जिसने दी है वो पर्सन ही होगा कोई, और अगर वो पर्सन है यानी ऑल पर्सन, वो कंपनी भी हो सकती है, लेकिन अदर देन इंडिविजुअल, यहाँ पे आ भी गया कि अदर देन इंडिविजुअल और एचयूएफ को छोड़कर कोई भी पर्सन जो फीस दे रहा है इस पर्पज़ के लिए वो डिडक्टर होगा।
पेई भी कौन होगा, जहाँ पे आप रेजिडेंशियल पर्सन को ही ये फीस दोगे, तो रेजिडेंट पर्सन ही क्या होगा, पेई। रेट कितना होगा यहाँ पे, एक्सक्लूड जीएसटी 10% माना जाएगा। और कब TDS नहीं काटना, जब आपकी सर्विसेज आपने किसी इंडिविजुअल या एचयूएफ को पर्सनल पर्पस के लिए दी है, या फिर आपकी एग्रीगेट अमाउंट 30,000 तक है या उससे कम है इन फाइनेंशियल ईयर, तो उस केस में आपने 194 जे के अंदर फीस के ऊपर कोई TDS नहीं काटना। अब 194 एम के ऊपर बात करते हैं, फिर एन आ जाएगा, इसके बाद आपका ख़त्म। तो ये केसेस थे जो हमने करने थे। अब एम में बात करते हैं जल्दी से, तो पेमेंट फॉर कॉन्ट्रैक्ट वर्क, अगर आपने कॉन्ट्रैक्ट वर्क की बात की है तो उस केस में क्या होगा, उस केस में याद रखना है कि कॉन्ट्रैक्ट वर्क सिर्फ आप ज़्यादातर इंडिविजुअल, जैसे आपने रेंट की बात की थी वहाँ पे पीछे इंडिविजुअल एच यू एफ के, तो इंडिविजुअल एच यू एफ तभी आएंगे other than those who require to deductor under section 194, that is C, H और जे। सी, एच और जे को छोड़कर कोई भी इंडिविजुअल और एच यू एफ जो कोई इस केस में आ रहा है वो इंडिविजुअल एच यू एफ यहाँ पे डिडक्टर माना जाएगा इन चीज़ों को छोड़कर। पेई कौन होगा, रेजिडेंट पर्सन, और रेट क्या होगा यहाँ पे 5% ऑन एग्रीगेट अमाउंट, अगर एग्रीगेट अमाउंट वहाँ यानी 50 लाख तक है तो, उससे ज़्यादा है तो यहाँ पे आपको एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी, लेकिन ये रेट भी नहीं लगेगा। और बहुत ज़्यादा ज़रूरी यहाँ पे अमेंडमेंट आई है, वो क्या है, that is with the effect from first nine two thousand nineteen के बाद एक अमेंडमेंट आई थी कि TDS कैश विड्रॉल के ऊपर भी काटा जाएगा। तो कैश विड्रॉल कौन कौन सी चीज़ें हो सकती हैं, डिडक्टर कौन बनेगा, कहाँ से निकलवाते हो आप, बैंकिंग कंपनी, कोऑपरेटिव बैंक या पोस्ट ऑफिस। तो इन तीनों के ऊपर अगर आपने कैश है जो वो 1 करोड़ से ज़्यादा निकलवाया तो आपके ऊपर TDS निकाला जाए, यानी आपकी अमाउंट के ऊपर TDS लगेगा, काटा जाएगा। और अगर आपका रेट देखा जाए तो 2% of sum exceed rupees 1 crore, 2% लगेगा अगर आपका 1 करोड़ से ज़्यादा आपने पैसा निकलवाया है उसी समय, यानी अगर आपने 1 करोड़ से ज़्यादा पैसा निकलवा लिया बैंक से या कोऑपरेटिव बैंक से या पोस्ट ऑफिस से, तो वहाँ पे 2% रेट आपका 1 करोड़ के ऊपर लगेगा। अब TDS कब नहीं काटा जाएगा, अगर आपने वो जो पैसा है या उसकी पेमेंट जो की है वो गवर्नमेंट को की है या कोई बैंकिंग कंपनी को की है या किसी पोस्ट ऑफिस या कोऑपरेटिव बैंक को की है, तब, तब आपके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगेगा। और एक लास्ट छोटा सा टॉपिक क्या है, दैट इज़ 195 के अंदर जो आता है वो है that is time for TDS। तो टाइम फॉर TDS अलग अलग सेक्शंस के लिए अलग अलग टाइम होगा। ये जो आपको सेक्शंस दिए हैं मैं जूम कर देता हूँ यहाँ पे, आप देख लेना। अगर आपको नोट्स इसके लेने हैं तो आप टेलीग्राम चैनल पे क्लैरिटी से ले सकते हो। तो ये दो चीज़ें आपको देखनी है, whichever is earlier in that sections और on the date of payment को आपने इन सेक्शंस के बेस में देखना है। तो ये टॉपिक भी आपको ज़रूरी करना है और सबसे इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट करनी है। और इसके अलावा दोस्तों आज जो मैंने आपको करवाया है 194 सेक्शन, वो आपको डिटेल से समझ आ गया होगा। दोस्तों आज के लिए इतना ही है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके बाद जो रेस्ट ऑफ द सेक्शंस बचे हैं उसके बारे में बात करेंगे। आज के लिए हम इतना ही करेंगे दोस्तों। होप सो आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो Like share एंड subscribe करना मत भूलना। और अगर कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर देना। Thank you very much.